हे दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका G S ORGANISATION YouTube channel पे, जहां पे हम बात करते हैं ऑनलाइन अर्निंग के बारे में, यानी कि आपको ईजी टू यूज़ मेथड्स देते हैं ऑनलाइन अर्निंग करने के। तो अभी हमारा जो फेस चल रहा है वो ऑनलाइन Surveys का चल रहा है, जिससे आप घर बैठ करके पंद्रह से बीस हज़ार कमा सकते हो। तो उसमें हमारी ये आगे की वीडियो है जिसमें को आप देख रहे हो। अगर आपने पुरानी वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो आप चेक कर सकते हो, हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे दूँगा आपको, ठीक है, या फिर आई बटन पर जा करके क्लिक करके देख सकते हो, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे survey profile के बारे में। देखिए, ये क्वेश्चन बड़ा अटपटा है कि survey profile की ज़रूरत क्यों है हमें, हमारी अलग जो जेन्युइन प्रोफाइल है उससे अलग प्रोफाइल की ज़रूरत क्यों है हमें। ज़रूरत इसलिए है क्योंकि हम ज़्यादा कमाना चाहते हैं, यानी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा survey हमारे पास आएँ हमारी प्रोफाइल के अकॉर्डिंग, इसलिए हम ये प्रोफाइल बनाना चाहते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर बात करूँ मैं अपनी, तो मैंने छः साल काम मुझे हो गया ऑनलाइन Surveys का करते हुए। अब तो खैर कम करता हूँ, पर करता हूँ अभी भी, क्योंकि इसी से स्टार्ट करा था मैंने। तो मेरा छः साल के एक्सपीरियंस में मैंने देखा है कि आप प्रोफाइल को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, यानी कि एक तो आपका हो गया डेमोग्राफिक प्रोफाइल, दूसरा आपका होता है ऑक्यूपेशनल प्रोफाइल। डेमोग्राफिक प्रोफाइल के मैक्सिमम से मैक्सिमम अमाउंट का, यानी कि आप पाँच डॉलर तक मान सकते हो कि survey आ सकता है, और पाँच डॉलर से ज़्यादा के survey जो आते हैं वो आते हैं आपके ऑक्यूपेशनल प्रोफाइल पे। डेमोग्राफिक प्रोफाइल में आपकी एज, सिटीज़, जेंडर, एजुकेशन, ये चीज़ें आपकी इनकम वगैरह आती है, ठीक है। और ऑक्यूपेशनल की बात करूँ मैं तो ऑक्यूपेशनल में आपकी आपकी इंडस्ट्री, आप कहाँ, यानी कि आप कैसे काम करते हो, किस इंडस्ट्री में काम करते हो, इंडस्ट्री के डिपार्ट कौन से डिपार्टमेंट में काम करते हो, आपकी कंपनी में कितने एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, और आपका आपकी एम्प्लॉय कंपनी में कौन सा ओहदा है, यानी कि आप किस लेवल पे काम करते हो, ये डिपेंड करता है ऑक्यूपेशनल प्रोफाइल पे। तो जैसा कि मैंने बताया, डेमोग्राफिक प्रोफाइल के हिसाब से वो तो नॉर्मल survey हैं जो सबके पास आते हैं, ऑक्यूपेशनल प्रोफाइल सबसे अलग हो जाती है। अब ये प्रोफाइल आप बनाओगे कैसे? प्रोफाइल बनाने से पहले मैं एक चीज़ और आपको बता दूं कि जिन वेबसाइट में विदाउट प्रोफाइल क्रिएट क्रिएट करे Surveys आ जाते हैं तो आप उसमें प्रोफाइल ना बनाएं। सही सुन रहे हो आप, जिनमें बिना प्रोफाइल क्रिएट करे survey आ जाते हैं वेबसाइट में, वो मैं मेंशन कर दिया करूँगा कि आपको इसमें प्रोफाइल बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए, ठीक है। तो उसमें आपको प्रोफाइल नहीं बनानी है। और रही बात प्रोफाइल की, तो मैं सारी चीज़ें Pdf के फॉर्मेट में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जहाँ पे हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। और उस ग्रुप में मैं आपको बताता हूँ कि आ इन्फॉर्मेशन देता हूँ survey से रिलेटेड, कि कोई कोड वगैरह survey का होता है, जो survey आते हैं हमारे पास में, उस survey को वो किसके ऊपर आ रहा है, ठीक है। तो मैं इन्फॉर्मेशन डालता रहता हूँ ग्रुप में, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो अगर आपको ज़्यादा इनकम करनी है तो, ठीक है। तो यहीं इस वीडियो को हम एंड करते हैं। और आपको एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो हमारी वीडियोस को चेकआउट कर सकते हो। अगर आपको जर्नी स्टार्ट करनी है ऑनलाइन में, अगर नए हो, बिल्कुल और नए हो ऑनलाइन में, कि आपको जर्नी कैसे स्टार्ट करनी चाहिए, तो आप इस वीडियो को देख सकते हो।
और आपको जीमेल अकाउंट, उसके बाद जीमेल अकाउंट कैसे बनाने हैं आप इस वीडियो को देख सकते हो, ठीक है।